Haryana पुलिस और पैरामिलिट्री फोर्सेस बिल्कुल मौके पर तैनात हैं। आप देखिए ड्रोन से निगरानी की जा रही है। आ, ये आरएएफ का ड्रोन है और आ, ये रास्ता मंदिर से बस कुछ दूरी पर ही है मंदिर से और आ, हम यहाँ से किसी को आगे जाने की इजाज़त नहीं दी जा रही है। लगभग दो किलोमीटर होगा मंदिर यहाँ से और नलहड़ मंदिर जहाँ पर इकतीस जुलाई को काफ़ी सांप्रदायिक दंगे भड़क गए थे और उस इकतीस जुलाई को यहाँ पर ब्रजमंडल यात्रा निकाली गई थी। उसमें यहाँ पर बजरंग दल, विश्व हिंदू परिषद के लोग थे और जब जलाभिषेक करके वापस आ रहे थे तो आगे झंडा चौक है, वहीं से ही जो है पथराव शुरू हुआ और धीरे धीरे वो पथराव कब हिंसा में, फिर गोलीबारी में तब्दील हो गया, पता ही नहीं चला, जिसमें कई लोगों की मौत भी हुई। तो अब देखिए ये ड्रोन है ड्रोन है ये आरएएफ का, उससे निगरानी की जा रही है बाकायदा। जो लोग यहाँ के रहने वाले हैं, रेजिडेंट्स हैं, उनको ही आ, जाने दिया जा रहा है। मंदिर की तरफ तो किसी को भी नहीं जाने दिया जा रहा है, किसी को भी इजाज़त नहीं है। बाकायदा मॉनिटरिंग हो रही है, रिकॉर्डिंग हो रही है। आप देखेंगे ये ड्रोन आपके सामने और आ, ये मॉनिटर किया जा रहा है यहाँ से। आ, इसकी जो फीड है वो मॉनिटर की जा रही है और अभी तक का सब कुछ कंट्रोल में है। यहाँ पर अभी ऐलान के बाद भी विश्व हिंदू परिषद या किसी भी राइट विंग आउटफिट से कोई नहीं पहुँचा है और अगर कोई भी पहुंचेगा तो उसको तुरंत डिटेन किया जाएगा और उनकी गाड़ियों के टायर्स हैं वो डिफ्लेट कर दिए जाएंगे, उनकी हवा निकाल दी जाएगी। तो सबसे बड़ी वजह यह है कि सख्ती की कि सितंबर के पहले हफ्ते में ही Nuh में जी ट्वेंटी की एक इम्पॉर्टेंट मीटिंग होनी है, उसी के चलते कि कोई अप्रिय घटना ना हो जाए, इसलिए पूरी जो तैयारी है वो की गई है। आप देखिए आरएएफ के सारे जवान हैं, तीस कंपनी है पैरामिलिट्री फोर्सेस की जिनको तैनात किया गया है। मॉनिटरिंग है, ड्रोन्स आरएएफ के अलग हैं, पुलिस के अलग हैं। एडीजीपी Haryana पुलिस की उनको इंचार्ज बनाया गया है। चंडीगढ़ से यहाँ पर पहुंची हुई है ममता सिंह, ताकि कुछ भी ऐसा ना हो जिससे Nuh का नाम खराब हो। तो फिलहाल जो इकतीस जुलाई को पुलिस से चूक हुई, इंटेलिजेंस फेलियर हुआ, आज ना हो जाए उसकी पूरी तैयारी हम आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं। पैरामिलिट्री फोर्सेस हों या, या Haryana पुलिस हो, सब बिल्कुल अपने टोस पर हैं और सबका यही कहना है कि किसी को भी मंदिर नहीं जाने दिया जाएगा। जलाभिषेक करें, अपने घरों के आसपास जो मंदिर है वहां पर करें। आज सावन का आखिरी सोमवार है। फिलहाल अब तक Nuh में Shobha Yatra निकालने के लिए कोई नहीं पहुंचा है। सहयोगी मोहम्मद मुस्लिम के साथ सौरभ शुक्ला, NDTV India.